Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए स्वेटर का ब्यूटीफुल पैटर्न लेके आई हूँ। ये बुनना बहुत ही इजी है। ये लेडीज़, किड्स, जेंट्स सबकी स्वेटर में डाला जाने वाला पैटर्न है। अगर आप इसको किसी और प्रोजेक्ट में डालना चाहते हैं तो उसमें भी डाल सकते हैं। ये टू रो पैटर्न है। अब मैं इसको बुनना स्टार्ट करती हूँ। ये मैंने एक छोटा सा बेस बना लिया है। ये मैंने सिर्फ सिखाने के लिए बहुत कम फंदे लगाए हुए हैं। ये सिर्फ बारह फंदे हैं, ट्वेल्व स्टिचेस। अब मैं इसको बुनना स्टार्ट करती हूँ। पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। आगे अगर आप इसको बुनना चाहते हैं तो आप इसको बुन भी सकते हैं पहले फंदे को। आगे धागा अपनी साइड को करके, ये पैटर्न की फ्रंट साइड है और ये बैक साइड है। फंदा उल्टा निकाल लिया। आगे धागा बैक साइड को करके, अब आगे ये दो फंदे हैं तो इनमें अब पैटर्न पड़ना है। तो एक फंदे से आगे से धागा फ्रंट साइड को ही रहने देना है। एक फंदे से आगे से ऐसे सिलाई डालकर और एक जाली वाला फंदा भी यहाँ पर बनाना है। ये अपने आप ही बन जाएगा। ऐसे ऐसे फंदा निकाल लिया और ये एक जाली वाला फंदा भी बन गया। और एक फंदा ऐसे एक फंदे से आगे से निकाल के यहाँ बीच में सिलाई डाल के और ये बैक साइड को निकालना है। ये फ्रंट साइड से फंदे सीधे ही रहने चाहिए। आगे धागा अपनी साइड को करके ये जो दो फंदे हैं एक जाली वाला फंदा भी पड़ जाएगा और दो फंदा से एक फंदा भी निकल जाएगा। ये दो फंदे थे पैटर्न वाले, इनसे अब चार फंदे बन गए हैं।
ये पहले भी जाली वाला फंदा पड़ा है, फिर आगे ये बीच में भी। एक फंदे को छोड़कर एक फंदा फिर से जाली वाला फंदा पड़ा है ये। तो ये चार फंदे हो गए हैं। आगे वाला फंदा इसको उल्टा बुनना है। फिर आगे धागा बैक साइड को करके ये आगे के दो फंदे हैं, इनमें पैटर्न पड़ना है। एक फंदा उल्टा बनाना है और दो फंदे पैटर्न वाले बनाने हैं। तो धागा ये जो उल्टा फंदा डाल रहे हैं, धागा यही को रहने देना है। ये फ्रंट साइड है, ये राइट साइड है, ये रॉन्ग साइड है। आगे वाला फंदा जो एक फंदा छोड़कर जो ये दो फंदे हैं पैटर्न वाले, इनके दो, एक फंदा छोड़कर इसके बीच से ऐसे फंदा निकालना है। लेकिन यहाँ से धागा ले जाके इसको बैक साइड में जाके फंदा बनाना है तो ये अपने आप एक जाली का फंदा बन जाएगा। फिर से धागा अपनी साइड को ले आके, अब ये आगे के दो फंदे हैं, दो फंदों को ऐसे इकट्ठा बुन लेना है और एक फंदा निकाल लेना है और ये जाली वाला फंदा भी साथ में बन गया। ये जाली वाला फंदा तभी बनेगा, हम धागा अपनी साइड को यहीं को ही, फ्रंट साइड को ही रहने देंगे। ये चार फंदे बन गए। आगे भी धागा अपनी साइड को ले आके एक फंदा उल्टा बुनना है। जो पैटर्न के दो दो फंदे हैं, इनके बीच में एक एक फंदा उल्टा बुनना है। धागा बैक साइड को ले जाके आगे भी ये दो फंदे हैं, इनमें पैटर्न डालना है, दो से चार फंदे बनाने हैं। सॉरी, धागा बैक साइड को नहीं ले जाना है, धागे को फ्रंट साइड में ही रहने देना है। ये जो पहले वाला फंदा है, इसके आगे से एक फंदा निकालना है ऐसे। फिर से धागा अपनी साइड को ले आके अभी ये जो दो फंदे हैं, इनको इकट्ठा बुन लेना है ऐसे। दो से एक फंदा निकाल लिया और ये भी दो से चार फंदे बन गए हैं। आगे धागा अपनी साइड को ले आके एक फंदा उल्टा और ये लास्ट वाला फंदा इसको भी बुन लिया। ये पैटर्न की फर्स्ट रो बन गई है। अब सेकंड रो बैक साइड, पहला फंदा इसको स्किप कर लिया। अब ये रॉन्ग साइड में जो हमने फ़र्स्ट रो में हमने राइट साइड को एक फंदा उल्टा बुना था, इसको अब रॉन्ग साइड में इसको उल्टा ही बुनना है ताकि राइट साइड में ये सीधा रहे। आगे जो दो फंदों से हमने चार फंदे बनाए हैं, अब इन चार फंदों से दो फंदे बना लेने हैं। तो साथ में ये पहले वाला फंदा और साथ में एक जो बीच में एक जाले वाला फंदा डाला था, दो से एक फंदा निकाल लिया। आगे भी ये फंदा पहले वाला और साथ में जो पहले जाली वाला फंदा डाला था ये दो से पहले, इन दो से एक फंदा निकाल लेना है। यानी जो दो फंदों में हमने चार फंदे बनाए थे, अब बैक साइड में ये दो फंदे ही रहने चाहिए ऐसे। आगे वाला फंदा ये उल्टा बुनना है। इस फंदे को हमने फ्रंट साइड में उल्टा बुना था, लेकिन इसको बैक साइड में हमने उल्टा ही बुनना है। यही बैक साइड है, यही रॉन्ग साइड है, ये फ्रंट साइड है, राइट साइड है। आगे अब ये चार फंदे हैं, दो फंदों से हमने चार फंदे निकाले थे फ्रंट साइड में फर्स्ट रो में। अब सेकंड रो में इनको हम घटा रहे हैं, दो दो का एक फंदा निकाल रहे हैं ऐसे। ये घटा के एक एक फंदा निकल गया, अब दो फंदे के दो फंदे ही रह गए। आगे वाला फंदा हमने उल्टा बुनना है। ये फ्रंट साइड को उल्टा एक ही रो में, फर्स्ट रो में ही बुनना है इसको उल्टा, और सेकंड रो में इसको बैक साइड में इसको उल्टा बुनना है, तो ये first second row front side को ये सीधा आना चाहिए। आगे चार फंदे हैं, ये दो फंदों से चार फंदे बनाए थे फर्स्ट रो में, तो सेकंड रो में भी इनको घटा के सिर्फ दो फंदे ही रखना है ऐसे। अब आगे वाला फंदा इसको उल्टा बुनना है, लास्ट फंदा है इसको भी उल्टा ही बुनना है। ये टू रो कंप्लीट हो गई है और डिज़ाइन भी निकल गया है। लेकिन मैं कई बार जो थर्ड रो लगाते हैं उसमें फिर भूल जाते हैं कि उसको कैसे बुनना है, तो ये भी मैं बता देती हूँ। पहला फंदा इसको स्किप कर लिया, अब आगे का फंदा फ्रंट साइड को ये उल्टा ही बुनना है। इसको फर्स्ट रो में भी हमने उल्टा बुना था तो थर्ड रो में भी इसको उल्टा ही बुनना है और धागे को फ्रंट साइड में ही रहने देना है। आगे ये दो फंदे पैटर्न वाले हैं तो एक के आगे से सिलाई के साथ से एक फंदा निकालना है और धागा फ्रंट साइड से ले जाके बैक साइड को ले जाना है, तो इसमें एक जाली वाला फंदा ये पड़ जाएगा।
फिर से धागा अपनी साइड को ले आके अब ये आगे के दोनों फंदे इकट्ठे बुन लेने हैं ऐसे। फिर से दो से चार फंदे बन गए हैं, ये चार। आगे फंदा उल्टा बुनना है। जब भी पैटर्न पड़ रहा है तो एक फंदा बीच में उल्टा डाल देना है। फिर धागे को फ्रंट साइड में ही रहने देना है। आगे के ये डिजाइन वाले दो फंदे हैं तो एक के आगे से ऐसे फंदा निकालना है और ये धागा फ्रंट साइड से ही ले जाके एक जाली वाला फंदा भी बनाना है और एक एक फंदे से आगे से फंदा निकालना है। दो फंदे ये हो गए। फिर से धागा अपनी साइड को करना है, फ्रंट साइड को। फिर आगे जो फंदे थे दो, इन दोनों को इकट्ठा बुन लेना है ऐसे। दो के चार फंदे बन गए हैं। ये ये उल्टा फंदा है, इससे आगे एक दो तीन चार, चार फंदे बन गए हैं। आगे उल्टा फंदा है तो धागा उल्टा जब फंदा लगाते हैं धागे को यहीं को रहने देना फ्रंट साइड को। ये पैटर्न की फ्रंट साइड है। फिर आगे ये जो दो पैटर्न वाले फंदे हैं डिजाइन वाले, एक के आगे से ऐसे बीच से ऐसे सिलाई डाल के बैक साइड को, धागे को भी बैक साइड को ले जाना है। और इसमें दो फंदे पड़ गए हैं, एक जाली वाला पड़ गया, एक निकाला है हमने आगे से। तो फिर से हमने एक जाली वाला फंदा निकालना है, धागा अपनी साइड ले आके आगे के ये जो दो फंदे हैं इनसे एक फंदा निकाल लेना है। और जाली वाला फंदा भी पड़ गया और ये फंदा भी एक निकल गया। दो फंदों से चार फंदे बनाने हैं हमने फ्रंट साइड को और बैक साइड को इन दो दो फंदों से एक एक फंदा निकाल लेना है। ये थर्ड रो भी कंप्लीट हो गई है। ये फोर्थ रो, पहला फंदा स्किप कर लिया, आगे का फंदा उल्टा ही बुनना। इसको फ्रंट साइड को उल्टा बुना था तो इसको बैक साइड में भी उल्टा ही बुनना ताकि ये फ्रंट साइड को सीधा रहे। आगे चार फंदे हैं, इनसे दो फंदे निकालने हैं। ऐसे दो फंदे घटा के दो फंदे निकाल लिए ऐसे। लेकिन ध्यान रहे जब भी हम दो फंदे घटा रहे हैं तो जैसे ये जाली वाले फंदे हैं दो, ये वाला भी और ये वाला भी, तो ये जाली वाले नीचे रहने चाहिए और जो फंदे हैं ये ऊपर रहने चाहिए। ऐसे जैसे ये वाले फंदा है ये ऊपर रहना चाहिए और जाली वाला नीचे आना चाहिए। ये दो का एक एक निकाल लिया। आगे वाला फंदा इसको उल्टा बुनना है, आगे भी चार से दो फंदे ही निकालने। उल्टी सिलाई में सभी फंदे उल्टे ही डालने, सिर्फ दो दो से एक फंदा निकाल लेना है ऐसे। ये फोर रो कंप्लीट हो गई है, पैटर्न सिर्फ टू रो का है, लेकिन अब सही तरह दिखने लगा है। अगर आपको मेरा बनाया हुआ पैटर्न पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you.